अगर आपसे कोई ये सवाल पूछे कि अमीर बनने की सही एज क्या है, तो हमारे मन में ये ख्याल आता है कि इसमें पच्चीस से तीस साल तो लग ही जाते हैं, क्योंकि अपनी पढ़ाई ख़त्म करके पहले एक ढंग की जॉब ढूंढनी होगी, फिर पैसे बचाने होंगे, अपने खर्चे कम करने होंगे और अच्छी प्लानिंग के साथ इन्वेस्टमेंट करना होगा। तो इससे साठ से पैंसठ की उम्र तक हम ज़रूर अमीर बन सकते हैं। लेकिन इस हिसाब से तो हम पूरी ज़िंदगी मेहनत करते रहेंगे, वो भी सिर्फ इसलिए कि जब आप रिटायर हो जाएं तब अमीर बन सकें। लेकिन इस उम्र में अमीर बनने से क्या फ़ायदा जब आप सब लग्जरीज को भी इंजॉय ही ना कर पाएं। तो ये तो था अमीर बनने का वो रास्ता जो हम सालों से देखते और सुनते आए हैं और जिसमें हमें शायद अपनी पूरी लाइफ ही पैसों को बचाने और एडजस्टमेंट करने में निकाल देनी पड़ती है। और अब बात करते हैं अमीर बनने के उस रास्ते की जिस पर चलकर इस बुक के ऑथर M J DeMarco सिर्फ चौंतीस इयर्स की उम्र में ही मिलेनियर बन गए। ऑथर को ये पहले ही समझ में आ गया था कि एक नॉर्मल जॉब रूटीन को फॉलो करके वो कभी भी अमीर नहीं बन सकते थे, इसलिए अमीर बनने के लिए अपने चुने हुए रास्ते को उन्होंने अपनी book the millionaire fastlane में बताया है। इस बुक में ऑथर ऐसे तीन रास्तों के बारे में हमें बताते हैं जो हमें हमारे डेस्टिनेशन यानी कि डिजायर्ड मनी गोल तक ले जाते हैं। Side walk, fast lane, slow lane. Side walk पर चलने वाले जो लोग होते हैं वो जितना अर्न करते हैं वो सारा ही खर्च कर देते हैं और अपनी मंथली सैलरी और इनकम के जरिए ही अपनी सारी लाइफ गुजार देते हैं। और जब उनके पास पैसों को लेकर कोई इमरजेंसी वाली सिचुएशन आ जाती है, जैसे एक्सीडेंट होना, तबीयत खराब होना, तो उनके पास लोन लेने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। अब ऐसा नहीं है कि कम पैसे वाले लोग ही साइड वॉकर्स होते हैं, बल्कि बहुत से हाई सैलरी वाले लोग भी इसी कैटेगरी में आते हैं, क्योंकि वो दिखावे और लग्जरी वाले अपने लाइफस्टाइल से जितना कमाते हैं उतना ही या कभी-कभी उससे ज़्यादा भी खर्च कर देते हैं। जैसा कि हम बहुत सी ऐसी फेमस पर्सनैलिटीज़ को भी जानते हैं जो आज बैंकरप्ट तक हो चुके हैं, क्योंकि उनका अपने पैसे पर कोई कंट्रोल ही नहीं होता। वो बस दिखावे में जीते हैं और फ्यूचर सेविंग और इन्वेस्टमेंट से उनका कोई वास्ता ही नहीं होता है। असल में जो साइड वॉकर्स होते हैं उनका माइंडसेट ही उन्हें अमीर नहीं बनने देता, क्योंकि उनका दिमाग तीन ऐसे बिलीफ्स को सच मान लेता है जो बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल और लॉजिकल हैं ही नहीं।
पहला बिलीफ ये है कि luck is essential for wealth. ज़्यादातर लोग तो बस यही सोचते हैं कि अमीर लोग किसी लक की वजह से अमीर बने हैं। हमने लोगों को ये बोलते हुए भी सुना होगा कि ये सब तो किस्मत की बात है या इसकी किस्मत कितनी अच्छी है। वो ये सब इसलिए बोलते हैं क्योंकि उन्होंने उस अमीर आदमी के स्ट्रगलिंग डेज को नहीं देखा। आज शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जिसने फ्लिपकार्ट जैसी ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी का नाम ना सुना हो। इसके ओनर्स सचिन और बिनी बंसल हैं, जिनकी नेटवर्थ आज नौ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा है। लेकिन हम में से कम ही लोग ये जानते हैं कि अपने स्ट्रगलिंग डेज में आई I T से ग्रेजुएट इन दोनों फ्रेंड्स ने अपने एक स्कूटर से डोर टू डोर बुक्स की डिलीवरी की और ये लोग घंटों बुक शॉप्स के बाहर खड़े रहे ताकि वे अपने पैम्पलेट्स बांट सकें। इसलिए लक नाम की कोई भी चीज़ अगर होती है तो वो सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ चलती है जो वाकई में फोकस्ड और डेडिकेटेड होते हैं। दूसरा बिलीफ यह है कि वेल्थ is an event. कई लोगों को लगता है कि अमीर आप एकदम से बन जाते हैं, मतलब आपने एकदम से कोई काम शुरू किया और पैसे आना शुरू हो गए। ऐसा नहीं होता है, बल्कि वेल्थ का एक पूरा प्रोसेस होता है जो काफ़ी लंबा भी हो सकता है, पर जो एट the end आपको रिजल्ट्स देता है। एकदम से कोई मिलेनियर नहीं बनता, बल्कि दिन रात मेहनत करके फोकस्ड और डेडिकेटेड रहकर वेल्थ अचीव की जाती है। तीसरा बिलीफ हमारी सोसाइटी में ये है कि others can give you wealth. कुछ लोगों को बड़ी गलतफहमी ये होती है कि अगर उन्हें कहीं से पैसे मिल जाएं तो वो अमीर बन सकते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता। कई रिसर्चेज में ये प्रूफ हो चुका है कि लॉटरी जीतने वाले लोग कुछ ही टाइम में अपनी पुरानी कंडीशन में वापस आ ही जाते हैं, क्योंकि उनका माइंडसेट यही है कि पैसा आना तो लक और चांस पे डिपेंड करता है। लेकिन सच तो ये है कि अपने डेडिकेशन, हार्ड वर्क और कॉन्टिन्यूअस एफर्ट से ही आप अमीर बन सकते हैं। साइड वॉक के बाद हम ऑथर के बताए हुए दूसरे रास्ते स्लो लेन की बात करते हैं। इस लेन में जो लोग आते हैं वो अपने पैसे थोड़े समझदारी से खर्च करते हैं। वो लोग प्रेजेंट से ज़्यादा फ्यूचर की नीड को सोचकर सेविंग के साथ चलना पसंद करते हैं और अपने रिटायरमेंट की उम्र तक आते आते ये लोग अमीर बन भी जाते हैं। लेकिन इस उम्र तक आते आते वो लाइफ को एंजॉय करने वाली अपनी एज से काफ़ी आगे निकल आते हैं। पैसा तो आ जाता है, पर उसे कमाने में उनकी सारी उम्र निकल जाती है।
और अब बात आती है उस रास्ते की जिसे ऑथर ने खुद चूज किया था अमीर बनने के लिए, और वो रास्ता था फास्ट लेन। जी हाँ, जैसा इसके नाम से ही पता चलता है कि ये वो रास्ता है जिससे आप बहुत जल्दी अमीर बन सकते हैं और अपनी लाइफ को एंजॉय भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपनी पैसिव इनकम पर फोकस करना होगा। मतलब जब आप सो भी रहे हो तब भी आप पैसा कमाते रहें। जैसा कि आपने अपना पैसा कहीं ज़मीन लेकर इन्वेस्ट किया हो या आपने अपना कोई फ्लैट रेंट पर दे दिया हो, यहाँ रेंट आता रहेगा चाहे आप सो भी रहे हो। या फिर आप कोई ऐसी वेबसाइट या ऐप बनाएं जिसमें सिर्फ एक बार मेहनत करके पूरी ज़िंदगी उससे अर्न किया जा सके। आजकल डिजिटल एज में इतने आइडियाज़ और ऑप्शंस हैं कि एक बार मेहनत करके और अपना मनपसंद काम करते हुए आप अमीर बनने के अपने सपने को जल्दी ही पूरा कर सकते हैं। और यही आपकी असली दौलत है, जो है अपनी पसंद से जीने की आपकी आज़ादी। तो ये थी summary book the fast lane की। आपको इस समरी से अगर कुछ सीखने को मिला हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके इसे ग्रो करने में हेल्प करें। इस बुक के कॉन्सेप्ट्स को और डिटेल में पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इसे परचेज कर सकते हैं। Thank you.